ओम सिरीगरे सायनम दोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 अगस्त शुक्रवार के रासी फल के बारे में की हाँ दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीडिया आप लोगोसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चैनल दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदायक सूचना आपको प्राप्थ होगी दोस्तों और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफी लाबदायक साबित होंगे दोस्तों साथि साथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना है दन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशेश रूप से ध्यान दे लाबदायक समय आज आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सदियो प्योग करें दोस्तों कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कारों के परती आज आज आपका रुजहान रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से चानवीन करें इससे आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुतबा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तो किसी मित्र के मुशीबत के समय में आज आप उसका सहयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धान्तों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसने आज आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आज आपका रुजान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लि अपने स्वयभाब पर नियंतर रखें क्योंकि कभी-कभी वैवार में चड़-चड़ापन आपको अपने लक्षे से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तों आपके स्वयभाब में एक कारण ही गुस्सा या उग्रता आ आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लें दोस्तों बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दरसन देने की आपको आवश्चकता है मकान वैगाडी से संबंदित काग आदों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रख कर बूलने की आज संबहवना बन रही हैं दोस्तों अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड़ सकता है किसी नजिदी की रिष्टेदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होने क की भी आसंका है दोस्तों अपने स्ववाव में लचीला पन रखें तता रिष्टों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है दोस्तों संतान की किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहीगी परंतु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहें कि भावुकता में आकर कोई भी निर्ण ना लें वैवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक हैं दोस्तो विरोधी आपके लिए आज कुछ मुश्किलें पैदा कर सकते हैं परंतु आप अपना आत्म विशवास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुस्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मांसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो वहवायत जीवन को खुस में बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पा पूर्ण रहेगी प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है अपने वहवार को आप संयमित रखें दोस्तो अपने प्रते कारे में जीवन साती की सला लेना आपके केई कारे को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंदों में भी परिवारिक के शुकरती प्राप्त होगी दोस्तो वेस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं परन्तु जीवन साथी आपकी परिशानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तो घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहोल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्रा होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाएक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो कारेच्छित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक् प्राप्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सला आपके वैवसाई के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तो इसकी बहुत अधिक आवश्यक्ता हैं इस बात का आप जरूर ध्यान रखें नौकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं जिससे उनको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो वैवसाईक उदेश्यकों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं अगर किसी नए कारे की शुरूरात की हैं तो अब उसके उचिते परणाम आपको मिलने सुरू हो जाएंगे नौकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ ने अवसर आज बन रहे हैं दोस्तो आपको अपनी मेहनत के अनुरूप आज फल दायक परणाम प्राप्त होंगे परन्तो मारकेटिंग वे भार के कारों को आज इस्तगित रखें किसी नजद हैं दोस्तो आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्य उत्पन हो सकती हैं ला परवाई ना करें अपनी दिन चरिया व्यवस्थित रखें और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वस्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इसनान आदिशे निरवत्र होने के बाद बहुती शच्चे मन से बहुती श्रदाभाव से चावल और दूद की खीर बना लिए दोस्तो इसके बाद आप ज़्ये कियार हो जाए तो इसका भौग सबसे पहले आप मा लख्शमी को लगाएं इसके बाद आप इस खीर को गरीबों में बाटें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही मा लख्शमी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दू करेंगी यां दोस्तो मालक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै मालक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद